Namak parey। इस नॉवल को तहरीर किया है umme taifoor ने। <laughs> दुबई मुझे नहीं, दुबई को मैं महँगी पड़ने वाली थी बावले। चर छड़, अब मुझे जरा आराम करने दे, मैं बहुत सख्त थक गई हूँ। उठूं तो घर वालों से बात करा देना, उन्हें भी तो इत्तला कर दूं कि मैं साथ खैरियत के दुबई पहुंच गई हूँ। तब तक तू उधर अकेला बैठ के हंस ले। दादी ये कहकर करवट के बल लेट गईं और इखलाक पाइन आकर खिड़की के पास खड़े होते हुए बोले, खाला तुमने ये तो पूछा ही नहीं कि हम समी के फ्लैट में क्यों नहीं गए सीधा। असल में उसके फ्लैट की चाबियां लाना तो मैं भूल ही गया। अब हमें एक हफ्ता इस होटल में रुककर उसका इंतज़ार करना पड़ेगा। वैसे भी ये पाकिस्तानी होटल है, इसका मालिक मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, मुद्दत से दुबई में होटल खोल रखा है। तुम सो के उठो तो मिलवाता हूँ उससे। खाला, खाला, वो बोले जा रहे थे। उन्हें महसूस हुआ कि दादी सो चुकी हैं। पुकारने पर भी जवाब ना आया तो गर्दन फेर कर खिड़की से बाहर के नज़ारे को पुरसोच निगाहों में तकते हुए वो अगला लाहे अमल तरतीब देने लगे। मगर अगला लाहे अमल दादी ने तय कर रखा था। फजर के वक्त दादी उठी तो मुज़हमल ज़रूर थी, लेकिन महसूस नहीं करवा रही थी। नाश्ते का पूछा तो सिर्फ चाय का कप मांगा। वो कंधे उचकाकर हंसते हुए नाश्ता करने लगे। साथ साथ दादी से बातें भी किए जाते, मगर दादी हूं हाँ से ज्यादा जवाब नहीं दे रही थी। नाश्ता करने के बाद दादी ने खुद मुंह से बोला कि वो आज सारा दिन दुबई घूमे फिरेंगी। इखलाक पाइन उनकी तबीयत की खराबी की वजह से जुज़बुज़ थे, मगर दादी की जिद के आगे घुटने टेकते हुए उनका ज़रूरी सामान हैंडबैग में रख कर निकल पड़े दुबई की बर्फ़ छानने, क्योंकि उन दिनों दुबई में जगह जगह बर्फ़ पड़ रही थी और दादी को बर्फबारी देखने की कभी बड़ी हसरत थी। वो सारा दिन यूं ही तमाम किया दादी ने, कभी इधर तो कभी उधर फिरते फिराते। दादी के पांव सूज गए, ब्लड प्रेशर और शुगर की दवा खा बैठी थी। दादी को इस बात की बहुत खुशी थी कि दुबई में पाकिस्तान ही पाकिस्तानी है, जिस तरफ देखो उर्दू पंजाबी पश्तो बोलते। उन्हें अभी तक एक भी ऐसा बंदा नहीं दिखा था जिसने लंबा सा टखनों को छूता सफेद चुगा पहना हुआ हो, सर पे सफेद रुमाल रख के उसे कुकर के रबड़ से टिका रखा हो। इखलाक पाइन को तो खुद ये बात अपनी खाला से अब पता चली कि कुकर के ढक्कन का रबड़ किस इस्तेमाल में आ सकता है।
वो हकीकतन अश अश कर उठे। आबो हवा की तब्दीली और मौसम की शिद्दत ने दादी पे हरगिज अच्छा असर नहीं डाला था। ऊपर से वो सारा दिन जैसे जिद बांधे दुबई फिरती रही थी। कितनी ही जगहों पर रुक रुक कर वो फितरत की रानाइयों को बगौर देखे जाती और ऐसी मगन होती कि अखलाक पाइन को उनका इर्तिकाज तोड़ना पड़ता। एक नमी सी दादी की बूढ़ी आंखों में तैर सी जाती। इखलाक पाइन समझ रहे थे कि वो घर और घर वालों के लिए उदास हैं। जिंदगी में पहली दफा यूं वो सबसे दूर हुई थी। रात होने तक दादी बुखार में फिनक रही थी। जब दमे का दूसरा अटैक हुआ तो इखलाक पाइन को डॉक्टर बुलाना पड़ा। होटल का मालिक दोस्त था, वरना वो अनजान जगह पर मुश्किल में पड़ जाते। डॉक्टर ने मुकम्मल आराम करने का कहा था और किसी भी किस्म की मुशक्कत से सख्ती से मना किया था, वरना हालत संगीन हो सकती थी। उसने मशवरा दिया कि बेहतर है कि इनको वापस अपनों में ले जाएं या किसी अपने को यहाँ बुला लें। इखलाक पाइन ने बामुश्किल रात निकाली थी और अगले दिन सुबह सुबह दोस्त की गाड़ी में नीम गनूदा दादी को डाला और वापसी का कसद किया। दादी की मुसलसल मेरा समी मेरा समी की पुकार ने उनके हवास मुअत्तल किए रखे। जिस वक्त इखलाक पाइन दादी को लेकर घर पहुंचे, बड़े से सहन में सभी घर के अफराद इकट्ठे थे। चाय का दौर चल रहा था और मौजू सुखन दादी ही थीं। इखलाक पाइन के हमरा नीम मुर्दा सी दादी को देखकर ताया जी और वसीम साहब के पैर हाथ पैर फूल गए थे। समी हक तक कुर्सी फैलांगता दादी के पास पहुंचा और उन्हें बाजुओं में थाम कर सहन में बिछे उन्हीं के तख्त पर लिटा लिया। सभी उनके गिर्द इकट्ठे हो चुके थे। ताया जी और वसीम साहब ने खा जाने वाली नजरों से माजदा ताई और शाजिया बानो को देखा और मरियम को समी ने। हालांकि अगर कसूरवार थे वो तो सब थे और नहीं था तो कोई नहीं था। इखलाक पाइन पर सवालात की बौछार हो रही थी। कब, कैसे, क्यों का जवाब देते हुए वो हंस कम रहे थे और खिसिया ज्यादा रहे थे। उनको क्या इल्म था कि लेने के देने पड़ जाने हैं। उन्होंने अपनी तरफ से भलाई चाही थी, जिसने कम अज कम दादी की तो मलाई बना के रख दी थी। समी भागम भाग डॉक्टर को बुला लाया था। दोनों फुप्पो और राबिया भी पहुंच चुकी थी। भांत भांत की बोलियां और कयाफे। मरियम का दम दम बदम खुश्क हुआ जा रहा था। डॉक्टर ने फौरी इंजेक्शन लगाकर और ज़रूरी ट्रीटमेंट के बाद फीस वसूली और वापस हो लिया। कुछ देर में दादी की रंगत में बेहतरी के आसार नमुदार होना शुरू हुए तो एक बार फिर सबके सब उनके गिर्द जमा हो गए। नकाहत ज़दा आंखें खोली, अपने सब प्यारों के चेहरे आसपास देख के खिल सी गईं। हाथ बढ़ा के सबसे पहले समी का सर सीने से लगाया और फिर उसे इशारे से उठा के बिठाने को बोला। आंखों की नमी आस्तीन से साफ करते हुए उसने दादी को टेक लगवाई और खुद भी उनके तख्त पर बैठकर मोहब्बत से उनका हाथ थाम लिया। शर्मिंदा शर्मिंदा से सभी होले होले हाल अहवाल पूछने लगे।
दादी अब कदरे फ्रेश सी छोटे छोटे जवाब दे रही थी। सबके दिल मुतमईन हुए थे और मर्दों के तेवर नॉर्मल। शाम तक दादी बहुत बेहतर थीं और वो अपनी दुबई यात्रा के किस्से बड़े ज़ौक शौक से सुना रही थीं, जिन्हें सब एक दूसरे से नज़र चुराते बज़ाहिर मुस्कुराते सुन रहे थे, सिवाय इखलाक पाइन के, जिनकी कब की रुकी हँसी अब रुकने का नाम ना लेती थी। अगले दो दिन दादी ने सबको दुबई की बर्फ़ पोश पहाड़ों और उन पे बने खिलौने जैसे दिखते मकानों के किस्से सुना सुना कर मरूब किए रखा। नन्ही फुप्पो और नन्ही फुप्पो का छोटा तो मारे हैरत के हाथों को दांत काटते थे। मगर उन्हें किसी भी तरह दादी से कुछ भी पूछने से मना किया गया कि डॉक्टर ने खास तलकीन की है कि दादी को हरगिज ना कुरेदा जाए, वरना उनके लिए अच्छा नहीं होगा। और इस काम का बेड़ा भी इखलाक पाइन ने उठाया था। वो भी हंस हंस के दोनों फुप्पियों को बाज रखे हुए थे, मगर वो दोनों इखलाक पाइन से ये जानने पे बाजिद थीं कि दादी आखिर दो दिन के लिए कहाँ गई थी। देखें इखलाक पाइन, हम बच्चे नहीं हैं, हमें पता होना चाहिए कि अम्मा कहाँ थी। दुबई। <laughs> पागल बना रहे हैं आप। अम्मा को भी झांसा दिया, कहाँ गए थे आप? दुबई। <laughs> अच्छा दो दिन में वापस भी हो गई। आखिर ऐसी कौन सी दुबई है जहाँ से इतनी फुर्ती दिखा के वापस भी आया जा सकता है? <laughs> दुबई। और दोनों बहनों ने सर पीट लिया, मगर इखलाक पाइन ने भी सिरा पकड़ा दिया। समी और मरियम के दुबई जाने में दो दिन रह गए थे। दादी का रद्द अमल बिल्कुल नॉर्मल था और इस बात को लेकर घर वाले बेहद मुतमईन थे। यानी दुबई देख लेने के बाद दादी को मरियम के दुबई जाने पर अब कोई ऐतराज नहीं था। वो जान गई थी कि इस उम्र में बीमारियों का पुलंदा लिए वो घर वालों के बगैर कहीं नहीं रह सकती। ताया जी और वसीम साहब दोनों ने समी को दादी की तरफ़ से बेफिक्र रहने को कहा था। वो उनकी माँ थी, उनकी ज़िम्मेदारी, इसलिए वो दादी को अभी से ही अपने पोर्शन में ले गए थे। दादी अपने घर को खाली देखकर खाली नज़रों से तकती रही थी, मगर एहतजाज नहीं किया था। समी और मरियम के बीच जो दरार सी आई थी, वो आपो आप ख़त्म हो गई थी। दोनों के दिल पूरी शिद्दत से एक दूसरे के लिए धड़क उठे थे। वो जी जान से पैकिंग करने में मसरूफ थे। इखलाक पाइन के शुक्रगुजार के आज उनकी वजह से दादी मरियम को भेजने पे रजामंद हुई थी। अगर बरवा को तरकीब ना लड़ाते और दादी को हैंडल ना करते तो इस बार भी समी अकेला वापस जाता, बल्कि मरियम उससे मजीद दूर हो जाती। दादी की कुछ ज़रूरी चीज़ें देने मरियम उनके कमरे में आई थी, खिली खिली और तरोताज़ा। दादी ने जी ही जी में सब बलाएँ ले डाली। यकटिक उसे देखे गईं, फिर हाथ थाम कर उसे अपने से करीब किया। सर सीने से लगाकर भेजा और सरगोशियाना अंदाज में बोली, मेरे समी का ख्याल रखना, अब उसकी दादी नहीं होगी तो उसकी कमी महसूस ना होने देना। उसे हर रिश्ता तेरे पल्लू से बंधा मिले, मैं जानती हूँ, वो मुझे बहुत याद करेगा।
जी बड़ी जल्दी हल्का करता है, तू उसे संभाले रखना। और सुन, मेरी एक आखिरी बात, कान मेरे करीब ला। मरियम जो दादी के सीने से लगी पुरसुकून अंदाज में आँखें मुंदे, हर्फ हर्फ दिल में उतार रही थी, यकदम चौंक गई और थोड़ा सीधी होकर कान दादी के होंठों से करीब ले गई। इतने करीब के दादी ने जो बोला, उसने मरियम की समात के परखचे उड़ा दिए। चाहने वाला हमरा हो तो ज़िंदगी कितनी मुकम्मल है। तितलियों की मानिंद खुशियाँ इर्द गिर्द रक्सा नज़र आती हैं और दुख का एहसास जायल हो जाता है। मरियम आजकल ऐसे ही बादलों के संग उड़ती थी। वो और समी साथ थे। एक ख्वाब ताबीर की सूरत उसकी मुट्ठी में था। वो समी और अनाया एक मुकम्मल तिकोन, मुकम्मल फैमिली। उसे बहत्तर घंटे हो चुके थे दुबई आए और इन बहत्तर घंटों में बहत्तर मिनट भी ऐसे नहीं गुजरे थे जिनमें समी ने उसे एक पल को भी नज़र से ओझल होने दिया हो। उस स्टूडियो फ्लैट की महदूद फिजा में समी की चाहत की कोई हद नहीं थी। ऐसी वारफ्तगी तो समी ने पिछले तीन साल में नहीं दिखाई थी, इसलिए कि वहाँ पहरेदार की सूरत दादी हर वक्त सर पर मुसल्लत रहती थी। उनकी मोहब्बत को तन्हाई दरकार थी, तो आजकल समी का अल्तफात जोबन पर था। वो अभी अभी घूम फिर कर वापस आए थे। मरियम को उसने चेंज करने से मना किया था। वो आज बहुत प्यारी लग रही थी और समी का मूड उसे सामने बैठाकर हाथ थाम कर ढेर सारी बातें करने का था। तुम पहले अपने नर्म हाथों से गरम कॉफ़ी बना लाओ ताकि कमबख्त, ताकि नींद तो उड़े जो दीदार यार में हाइल होने को बेताब सिरहाने खड़ी है। और मैं नहीं चाहता कि हम दोनों के बीच इस वक्त कोई भी तीसरा मुदाखलत करे। ढेरों शिद्दतें निगाहों में समोए वो मध्यम लहजे में बोला। मरियम महबूब सी कॉफ़ी बनाने उठ खड़ी हुई। तुम कॉफ़ी बनाओ तब तक मैं अपनी प्रिंसेस को सुलाता हूँ। समी ने नींद की शिद्दत से बंद होती आँखों के बावजूद खिलौनों से खेलती अनाया को गोद में भरा और थपकने लगा। मरियम कॉफ़ी बीट करके दूध डालने वाली थी जब समी के मोबाइल की बेल पे यकदम उसका हाथ छलका। उसने कोफ से पलटकर समी को देखा जो मोबाइल कान से लगा चुका था। वो रुख वापस मोड़ने ही लगी थी पर उसने समी को चिल्लाकर खड़े होते देखा। क्या दादी मर गई? नहीं, झूठ, बकवास, ये नहीं हो सकता, मैं नहीं मानता। बात कराएँ मेरी दादी से, वो ऐसे कैसे? नहीं नहीं। दूध मग में भरकर अब बाहर छलक रहा था, पर मरियम का हाथ थम ना सका। वो सन्नाटे में रह गई थी। उसका दिमाग साए साए कर रहा था। दादी मर गई थी, यूँ अचानक एकदम।
जाहिल होने का मतलब ये नहीं कि मैं शऊर से भी आरी हूँ। तुम लोग मुझे बहला ज़रूर सकते हो, टहला नहीं सकते। मैं जानती हूँ, इखलाक मुझे दुबई नहीं, मरी लेकर गया था। मेरी याददाश्त अच्छी है। पुत्र, जब राबिया फ़हद और नाजिश के साथ मरी गई थी तो अपने मोबाइल में वहाँ की सारी तस्वीरें उतार कर लाई थी और मैंने वो एक एक तस्वीर बड़े शौक से देखी थी। इसलिए मैं फ़ौरन जान गई थी कि इखलाक मुझे किधर लेकर आया है, लेकिन मैं झगड़ा नहीं कर सकी और ना मैंने वापस आकर किसी को कुछ भी महसूस होने दिया, क्योंकि पुत्र, मुझे वहाँ जाकर सबसे दूर होकर एहसास हुआ कि मैंने अपनी पोती के साथ ख्वामखा की जिद बाँध ली थी। मैं कहाँ इस उम्र में सबसे दूर रह पाती और मेरा बच्चा अलग ख्वार होता। इसलिए मैंने फैसला किया है कि तुम समी के साथ जाओगी, मैं मजीद रुकावट नहीं बनूँगी। मेरा क्या है पुत्र, आज मरी कल दूसरा दिन, लेकिन तुम लोगों को अभी जीना है, दुनिया देखनी है। मेरा तो अब अगला जहान देखने का वक्त हो गया। लेकिन एक बात याद रखना मेरे बच्चे, छोटे और बड़े की लड़ाई में अगर बड़ा हार मान ले तो उसे उसकी कमजोरी नहीं, उसका बड़ापन समझो, क्योंकि घर का बड़ा छतनावर दरख्त की मानिंद होता है, जिसके साय तले सब छोटे समा जाते हैं, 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 समा जाते हैं। दादी के आखिरी अल्फाज जो उन्होंने मरियम को सीने से लगाकर कहे थे, उसी की याददाश्त में बाज गुश की सूरत लहराए थे। दर्द की एक टीस सी उसे अपने दिल में उठती महसूस हुई। वो सुन होते हवासों के साथ वहीं फर्श पर बैठती चली गई। तो दादी सच में नहीं रह सकी समी के बगैर। धुंधलाई आँखों से उसने समी को देखा, जो मोबाइल अभी भी कान से लगाए धाड़े मार कर रो रहा था। क्या था जो वो इतनी खुदगर्ज ना बनती? दादी के दिन तो उतने ही थे। क्या था वो ये खलिश अपने ज़मीर के नाम ना करती कि उसने दादी को अकेला छोड़ दिया, जिस घर से वो सारी जिंदगी दूर नहीं हुई थी, उससे दूर होकर जिंदगी से दूर हो गई। उसने शिद्दत से अपना सीना मसला, जहाँ यकदम पछतावों की आग भड़क उठी थी, और वो जानती थी कि आइंदा जिंदगी में समी उस आग को कभी बुझने नहीं देगा। खुदगर्जी ऐसा चाबुक है जो रिश्तों की पीठ पर पड़े तो ताल्लुक के रेशे उधेड़ते चले जाते हैं। उन्हें पहले जैसा होने में वक्त लगता है और ये वक्त कभी कभार जिंदगी भर हाथ नहीं आता।
ये नॉवल अपने इख्तिताम को पहुँचा।
उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को यह नावल बहुत ही पसंद आया होगा। umme taifoor के novels वैसे भी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होते हैं और बहुत उनमें कोई ना कोई सोशल मैसेज ज़रूर होता है और ऐसे ही इस नावल में हम लोगों को सोशल मैसेज बहुत अच्छा मिला है namak parey में। मुझे एंड वाली वो जो दादी ने मरियम से बात कही थी ना, वो बात मुझे बहुत अच्छी लगी थी कि अगर बड़े झुक जाए तो उनका उनका बड़ापन समझना चाहिए। ये नहीं समझना चाहिए कि वो उन्होंने they step back, it doesn't mean that कि वो उन्होंने कदम पीछे हटा लिया है या उनमें वो हार गए हैं। तो मुझे वो चीज़ बहुत पसंद आई और जिस तरीके से और वो कैसे उनका अटैचमेंट अपने पोतों के साथ था और फ़हद ने और उसकी बीवी ने किस तरीके से किया। और मुझे सबसे ज़्यादा मज़ा ना तब आया था जब नाजिश ने ना ला के सारी चीज़ें, सारी वलीमे वलीमे का जो ड्रेस था और सारा जेवर था वो ला के राबिया के सामने फेंका और राबिया ने <laughs> मुझे इस टाइम याद नहीं आ रहा, लेकिन पास और राबिया के डायलॉग्स जो थे ना वो बहुत मज़े के थे उस टाइम वलीमे वाले टाइम, वलीमे की सुबह। तो मुझे वो बहुत अच्छा लगा। बाकी बहुत अच्छा नॉवल था, बहुत ही फंटास्टिक किस्म का। तो इसी तरह के अच्छे से अच्छे बेहतरीन नॉवल सुनने के लिए हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, वीडियोस को कीजिए लाइक और नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करके अपना ढेर सारा प्यार फीडबैक के जरिए कमेंट सेक्शन में भेजना मत भूलिएगा। तब तक के लिए किसी और नॉवल में मुलाकात होगी। अल्लाह के बाद।